Hi everyone, India news sports के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। मैं आपके साथ अनुष्का नामदेव। cricket फैंस के लिए एक सबसे बड़ी खुशखबरी, जी हाँ, सुबह सुबह आपको एक खुशखबरी देने जा रहे हैं कि BCCI के अध्यक्ष और भारतीय टीम के पूर्व कप्तान Sourav Ganguly आज फाइनली अस्पताल से discharge हो गए हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं, शनिवार को Sourav Ganguly को मामूली सा heartattack आया था, जिसके बाद उनकी angioplasty हुई और वो Kolkata की Woodlands hospital में भर्ती किए गए थे, जिसको लेकर बहुत सभी फैंस जो है उनके बहुत निराश थे। पल पल पे उनकी जो है रिपोर्ट्स पूछते रहते थे कि वो कैसा फील कर रहे हैं, अब कैसे हैं। और जब उनको 6 जनवरी को discharge होने का मौका दिया गया, जी हाँ, अस्पताल ने उनकी छुट्टी 6 जनवरी को ही कर दी थी, लेकिन इसके पीछे वो खुद रीजन है कि Sourav Ganguly एक और दिन रुकना चाहते थे अस्पताल में ताकि वो प्रॉपर रेस्ट ले सकें। और उसी के साथ उन्होंने सभी फैंस को, जब आप वो discharge हुए, आज हजारों की तादाद में फैंस बाहर खड़े थे अस्पताल के, जिसको लेकर Sourav Ganguly ने उनको हाथ हिलाकर उन सभी का अभिवादन किया। और उसी के साथ उन्होंने यह बताया कि वो सभी डॉक्टर्स का और जितनी भी टीम मैनेजमेंट वहां मौजूद थी उन सब का वो शुक्रगुजार हैं। और उसी के साथ उन्होंने ये भी बताया कि जब वो अस्पताल में भर्ती हुए थे तब उनकी हालत बहुत ही नाजुक थी, लेकिन अब वो बहुत अच्छा फील कर रहे हैं, वो एकदम फिट महसूस कर रहे हैं और जल्दी से जल्दी अपनी हवाई यात्रा शुरू करेंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं, अस्पताल में जो प्रॉपर 9 सदस्य टीम बनाई गई थी वो पल पल पे उनकी ध्यान रखती थी, प्रॉपर अपडेट लेती थी, वो कैसा फील करते थे, उनके लिए प्रॉपर अलग से टीम बनाई गई थी। उसी के साथ उन्होंने डॉक्टर्स, यानी कि उनकी जो डॉक्टर है डॉक्टर शेट्टी ने भी बताया कि अब उनका जो दिल है वो पूरा मजबूत है और वो cricket भी खेल सकते हैं, वो एकदम फिट एंड फाइन है, वो अपनी सारी जो भी काम उनका पेंडिंग है वो वापस से शुरू कर सकते हैं, वो cricket भी खेल सकते हैं। उसी के साथ आप सभी जानते हैं कि Sourav Ganguly ने आखिरी मीटिंग AGM की अटेंड की थी, जिसमें 2 आईपीएल टीमें शामिल हुई थी। अब उम्मीद करते हैं जल्दी से जल्दी BCCI की गतिविधियों को गति प्रदान होगी। और इसी के साथ सभी फैंस के लिए खुशखबरी यही है कि आज फाइनली Sourav Ganguly discharge हो गए हैं, जिसको लेकर उन्होंने सभी डॉक्टर्स को thanks बोला है। और उसी के साथ अस्पताल टीम ने भी यह बोला है कि वो बहुत ज्यादा खुशी महसूस करते हैं कि जब उन्हें, जब Sourav Ganguly को उनकी जरूरत थी तब वो उनके काम आए, और उसी के साथ उन्हें इस चीज की खुशी है कि वो उनको पूरी तरीके से फिट कर पाए हैं। और वहीं Sourav Ganguly ने सभी डॉक्टर्स को thank you बोला है और साथ ही साथ आज फाइनली वो discharge हो गए हैं। अब फाइनली ये उम्मीद करते हैं कि जल्दी से जल्दी जो BCCI की गतिविधियां हैं उनको गति प्रदान करें Sourav Ganguly और एकदम फिट रहें। तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, साथ ही साथ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल India News Sports को सब्सक्राइब करना ना भूलें।